तो नौवें सप्ताह में Fourier Series के भाग दो भाग में आपका स्वागत है। हमने अध्ययन शुरू किया था आर्बिट्रेरी फंक्शंस के फूरियर निरूपण के साथ। तो यहाँ विचार मुझे इसे दोहराने दीजिए। यहाँ विचार यह है कि दिया गया एक आर्बिट्रेरी फंक्शन है, हम इसके लिए फाइनाइट डिसकंटिन्यूटी की फाइनाइट संख्या की अनुमति देते हैं जिसे संभाला जा सकता है कुछ इस तरह। उदाहरण के लिए इस फंक्शन, अतः आप कह सकते हैं कि यह पीरियोडिक है। इसके साथ पीरियोडिसिटी होने के कारण इसलिए इस स्थिति में हम क्या करना चाहते हैं कि ये फंक्शन साइन और कोसाइन के टर्म्स में लिखें। तो दिया है x का f arbitrary तथा आवधिक फंक्शन है। हम इन गुणांकों की गणना करेंगे m, b m, शून्य बाई दो और इसी प्रकार, और अंत में उन्हें इकट्ठा करो इस टाइप के फॉर्मूला में। तो x का f अब x को लिखा जा सकता ऐसे शून्य बाई दो से प्लस मेरे पास है एक इनफाइनाइट समेशन, तो वह होगा m cos m x plus b m sin m x summation over m के सभी इंटीजर मान। आप इससे भौतिक व्याख्या जो आप ड्रॉ कर सकते हैं, आप कह सकते हैं कि मेरे आवधिक फंक्शन में निम्नलिखित फ्रीक्वेंसीज हैं जिस जिससे यह बना है। अतः आमतौर पर यदि आप देखें, कहेंगे कि बहुत से वेदर वेरिएबल्स की टाइम सीरीज आप वह देखेंगे। यहाँ एक वार्षिक कंपोनेंट है, यहाँ एक सीजनल घटक है जो कि अनुरूप होगा एक तरह के वार्षिक और सीजनल वेरिएशन के, जिसे हम तुरंत पहचान सकते हैं। आज हम जो करने जा रहे हैं, हम देखेंगे कि कैसे हम फंक्शन के पूरी तरह से पीरियोडिक होने की आवश्यकता से खुद को मुक्त कर सकते हैं। माना कि मैं फंक्शन को देख रहा हूं जो बिल्कुल पीरियोडिक नहीं है, लेकिन कुछ इस तरह से ही, तो यह स्पष्ट रूप से पीरियोडिक नहीं है, लेकिन मुझे चिंता नहीं है क्योंकि मैं चाहता हूं निरूपण करना है इस फंक्शन का शून्य और एल बाई दो के बीच रेंज शून्य और एल बाई दो के बीच। यह फंक्शन जिसे मैं ऐसे कहूँगा x का f, यह इंगित करने के लिए कि मैं कोशिश कर रहा हूं अप्रॉक्सीमेट करने की x का f by एक सम फंक्शन जो मैं कहूँगा f x का ई। तो वांछित रेंज में जो शून्य और एल बाई दो के बीच है, यह काफ़ी अच्छा मैच है।
X का f के साथ, और हम यह एक और फ़ंक्शन के साथ भी कर सकते हैं। मुझे दिखाने दो कि ये कैसे काम करता है। अब अगर मैं मैच करता हूँ और फ़ंक्शन के साथ जिसे मैं कहूँगा x का f, यह दर्शाने के लिए मैं एक ऑड फ़ंक्शन का उपयोग कर रहा हूँ, तो उस स्थिति में आप जो फिर से देखेंगे वांछित रेंज है शून्य और एल बाई दो के बीच, और फ़ंक्शन जो मैंने चुना है f, वो x के अच्छा मिलान होगा। मेरा फ़ंक्शन x का f। अब लिखते हैं Fourier Series, मेरे पास सभी फार्मूलों लिखे हैं तो परिणाम दो अलग रूप में नहीं होने वाले जो आप पहले से गणना कर चुके हैं। यदि मैं उपयोग कर रहा हूं सम फ़ंक्शन अप्रॉक्सीमेट करने के लिए x का f, तब पिछले मॉड्यूल में हमने जो पढ़ा है उससे आगे कोई काम किए बिना मैं एक सम फ़ंक्शन के लिए Fourier Series के फूरियर विस्तार को सीधे लिख सकता हूं, और हम इसे जानते हैं कि समफलन के लिए फूरियर विस्तार टर्म सभी कोसाइन फ़ंक्शन से बना होगा। लेकिन फिर भी मुझे इस एम का निर्धारण करना होगा और उसके लिए हमें बस वापस जाना है हमने पहले क्या पढ़ा था, तो इसका उपयोग करेंगे। आप इस एक्सप्रेशन एम के बारे में एक बात का ध्यान रखना चाहिए, तो इस इंटीग्रल सीमा की जाएगी शून्य से दो पी आई के लिए, और यहाँ हम विभाजित रहे हैं एक बाई पी आई से। अगर आपका अंतराल शून्य से दो पाई है, आपके फ़ंक्शन x के एफ की मूल पीरियोडिसिटी है, तो आप उस अवधि के आधे भाग से भाग देंगे। तो मैं पास यह पहला एक्सप्रेशन है जो केवल आधारित है एक्सप्रेशन पर जो हमने पिछली क्लास में प्राप्त किया था कि इस इंटीग्रल को दो भागों में विभाजित करें, एक जाता है माइनस एल बाई दो से शून्य तक और दूसरा शून्य से एल बाई दो तक। तो अब मैंने इंटीग्रल को दो भागों में विभाजित किया। अब यदि आप तुलना करें इसकी हमारे यहाँ जो कुछ है उसके साथ, वास्तव में यह सेकेंड इंटीग्रल है। यह पूर्ण एक्सप्रेशन सिर्फ दो गुना है सेकेंड इंटीग्रल का। तो अब मैं लिख सकता हूं अंतिम एक्सप्रेशन निम्न प्रकार से, और क्षेत्र शून्य से एल बाई दो के बीच में x का एफ ई समान है x के एफ के। तो मैं x के एफ ई को x के एफ से प्रतिस्थापित कर सकते हैं। मेरे पास के लिए एक एक्सप्रेशन है ये एक। तो अब दूसरे मामले पर नजर डालते हैं जब और फ़ंक्शन x का एफ हो मैच करता है आपके वांछित फ़ंक्शन रेंज शून्य से एल बाई दो के बीच में x का एफ लिखा जा सकता है। एक्सप्रेशन पुनः लिया गया वहां से।
जो हमने पिछले मॉड्यूल पर पहले किया था। तो इसका सरल और इसका कार्यान्वयन, आप इंटीग्रेटिंग हैं शून्य से दो पाई, इसलिए इस स्थिति में पीरियोडिसिटी का भौतिक अर्थ था सामान्य पीरियड जो दो पी आई था, और जिस क्वांटिटी में आप यहाँ विभाजित करते हैं वह उसका आधा है, सामान्य रूप से दो इंटीग्रल्स में विभाजित होगा। फिर से आप वापस जाएं और देखें कि आपके पास यहाँ क्या है। आप देखेंगे कि वास्तव में यह टर्म है तो bn होगा सिर्फ चार बटा एल इंटीग्रल शून्य से एल बाई दो और x का f जो और फंक्शन है जो कि मैं अप्रॉक्सीमेट करने की कोशिश कर रहा हूं मेरा x का f, वे काफ़ी अच्छी तरह से शून्य से एल बाई दो के भीतर संयोग करने की उम्मीद है, तो मैं प्रतिस्थापित कर सकता हूं और फंक्शन को x के f द्वारा, ताकि यह अंत में मुझे bn के लिए वांछित एक्सपायरेशन दे। और हमें ध्यान रखना चाहिए कि x का f जो कि हम इस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करने जा रहे हैं ठीक ठीक मेल खाएगा। फंक्शन केवल रेंज शून्य और एल बाई दो के बीच के में है, इस रेंज के बाहर यह मेल नहीं खाएगा। लेकिन तब हमने मांग भी नहीं की थी, तो देखते हैं कि वास्तव में एक समस्या करके यह कैसे काम करता है। तो यह मेरा फंक्शन है, तो शून्य और पी आई बाई दो के बीच एक सीधी रेखा इस तरह, और पी आई बाई दो पाई से पाई माइनस एक्स के बीच, तो x इक्वल है पाई बाई दो, एक्स के एफ है पाई बाई दो है, जो यह पॉइंट स्वयं है, और x बराबर है पाई, यह आपको एक शून्य देता है, जिसका मतलब है यह यहाँ आता है। तो मुझे एक रेखा प्राप्त होनी चाहिए इसकी तरह। यह यह है डी फ़ंक्शन है और हम नहीं जानते कि यह इसके बाहर कैसा व्यवहार करता है। और अब हम Fourier Series का पता लगाना चाहते हैं ऐसे फंक्शन के लिए, पहले के मामलों के विपरीत जहां आपको बताया जाता है कि यह खुद को दोहराता है, हम नहीं जानते कि यह स्वयं को दोहराता है या नहीं, और हम वास्तव में इसके बारे में चिंतित नहीं हैं। इसलिए हम कहते हैं कि हम उपयोग करेंगे और फंक्शन का अप्रॉक्सीमेट के लिए, इसलिए हम या तो ऐसा कर सकते हैं जिससे आप इस पॉइंट पर विकल्प बना सकते हैं। आप कह सकते हैं कि मैं एक ऑड फंक्शन खो देता हूं या इवन फंक्शन है, लेकिन मुझे कहना है कि मैं एक ऑड फंक्शन खो देता हूं।
चलो एक्सप्रेशन लिखते हैं एन के लिए। तो याद रखें कि वह है x जाता है शून्य से पाई, तो हम उसका आधा भाग लेना चाहिए और यहाँ भाग दिया है एक विभाजित उसके आधा भाग होगा पाई बाई दो से। तो यह मेरी एक्सप्रेशन है बी एन के लिए। तो आप देख सकते हैं कि बी एन पर निर्भर है और एन आता है इस साइन एन एक्स से यहाँ, और बेशक हमें ज़रूरत है इंटीग्रल करने की और सरल करें इस u equal है x के, du equal है dx के उस मामले में, और dv होगा sin nx dx और v है integral over sin nx जो है cos nx विभाजित है n द्वारा। अब आंशिक इंटीग्रल करने के लिए अगर i को कहता हूँ मेरा इच्छित इंटीग्रल i के रूप में, जिसका मतलब है कि मैं इसे कहूँगा i के रूप में, उस मामले में i equal है uv के सीमा शून्य और पाई बाई दो minus integral v d u के बीच मूल्यांकन किया गया, शून्य और पाई बाई दो के बीच मूल्यांकन किया गया। और अंत में जब आप सब कुछ करते हैं और बस चरणों को पूरा करने के लिए इसे एक अभ्यास के रूप में छोड़कर bn के लिए परिणाम इकट्ठा करें और सीधे लिखें। अब मैं अंतिम परिणाम को एकत्र और लिख सकता हूं और एक सम संख्या है उस स्थिति में sine n pi by दो इक्वल है शून्य के, जिसका अर्थ है कि केवल सीरीज के विषम पद ही रहेंगे। सब्स्टिट्यूट b एक बी दो बी तीन के मानों के लिए और इसी प्रकार अन्य आदि। तो b एक होगा चार बाई पाई और साइन पाई बाई दो है एक दो, इसलिए यह बस मुझे देने जा रहा है साइन एक्स, और वास्तव में आप इसे देखो एक बाई एन स्क्वायर टर्म यहाँ, तो जिसका मतलब है कि चार बाई पाई एक कांस्टेंट है जो कि मैं वास्तव में बाहर ले सकता हूं। तो पहला टर्म है साइन एक्स सामान्य रूप में और दूसरा टर्म होगा निश्चित रूप से चार बाई पाई जो पहले से ही बाहर लिया गया है, जो डिनोमिनेटर में नौ उत्पन्न करने के लिए जा रहा है, और।
साइन तीन पाई बाई वो जो होगा माइनस एक। तो मुझे बदलने की ज़रूरत है इस प्लस दो माइनस, और मैं छोड़ रहा हूँ साइन तीन एक्स के साथ, और चूंकि यह साइन तीन एक्स है इसे ऐसे लिखना अनिवार्य है तीन स्क्वायर। यह इसे अच्छा बनाता है और आप बाद में एक कॉम्पैक्ट फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। और अब अगला टर्म लिखना बहुत आसान है, तो यह होगा साइन पाँच एक्स बाई पाँच स्क्वायर माइनस साइन सात एक्स बाई सात स्क्वायर और इत्यादि। यह परिणाम जो मेरे पास है एक्स के एफ के लिए है एक Fourier Series मेरे फंक्शन के लिए जो शून्य और पाई के बीच स्थित है। इसलिए यदि आप सीरीज के सभी टर्म्स को ध्यान में रखते हैं तो उनमें इंफिनिटी है। यह वास्तव में आपके लिए जनन करेगा। यह फंक्शन यहाँ एक सामान्य टर्म होगा sine n x by n square, जिसका अर्थ है न्यूमरेटर जो कुछ साइन एन एक्स सदैव एक ऑसिलेटरी फंक्शन है और वह हमेशा से ही प्लस एक और माइनस एक के बीच स्थित होने जा रहा है, जबकि डिनोमिनेटर किसी पूर्णांक के स्क्वायर के रूप में बढ़ रहा है, तो स्पष्ट रूप से क्रमिक टर्म्स का भार घट रहा है। इसलिए प्रभावी रूप से यह अर्थ होगा कि शायद पहले कुछ टर्म्स इस फंक्शन को पुनः प्राप्त करने के लिए अच्छा कार्य कर सकेंगे। हमारे उद्देश्यों के लिए अब आप एक फंक्शन x के f की परिभाषा पर वापस जाते हैं। यह मुझे बताता है कि अगर x pi by दो है तो x के f है पाई बाई दो भी, तो x बराबर दो पाई बाई दो, x का f pi by दो। तो अब हम इसे इस संबंध में रख सकते हैं जो हमने अभी प्राप्त किया है। चलो ऐसा करते हैं। तो यह मुझे बताता है कि लेफ्ट हैंड साइड x का f है पाई बाई दो और वह इक्वल है चार बाई पाई। पहली टर्म साइन x है, तो यह होगा साइन पाई बाई दो माइनस साइन तीन एक्स, वह है तीन पाई बाई दो विभाजित बाई तीन स्क्वायर प्लस साइन पाँच पाई बाई दो बाई पाँच स्क्वायर और आदि। तो यह अब सरल हो सकता है और हम एक अच्छी सीरीज लिख सकते हैं। तो यह होगा पाई स्क्वायर बाई।
आठ, जो बराबर है एक प्लस एक, तीन स्क्वायर प्लस एक बाई पाँच स्क्वायर प्लस और इत्यादि, जो हमारे पास है एक इनफाइनाइट सीरीज पाई के लिए। तो सिद्धांत में आप पाई के मान की गणना कर सकते हैं इस श्रृंखला को किसी भी एक्यूरेसी और प्रिसिजन के साथ जोड़कर। अब अंत में मैं बंद करने से पहले पिक्टोरियली पर देखो, यह कार्य है जो हमने किया है। यह एक Fourier Series लिखने के लिए हम चाहते थे और हमारे पास यह परिणाम है। और अगर आप सब कुछ जोड़ते हैं, आप निश्चित रूप से सक्षम होना चाहिए अप्रॉक्सीमेट करने में इस फंक्शन को प्रिसाइसली इस तरह यह मेल खाएगा शून्य और पाई के बीच जो हमारी वांछित रेंज है। लेकिन अब यदि आप पूछेंगे कि क्या होगा माइनस पाई और शून्य के बीच, आप वास्तव में अनुमान लगा सकते हैं, एक सूचित अनुमान लगा सकते हैं, क्योंकि हम फंक्शन को निरूपित करने के लिए विषम श्रृंखला का उपयोग करते हैं, जिसका अर्थ है कि इस रेंज के बाहर शून्य और पाई के बीच फंक्शन एक और फंक्शन की तरह व्यवहार करेगा। फंक्शन इस तरह जारी रहेगा। रेंज जब x जब x minus pi और शून्य के बीच होता है।